Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की वीडियो में हम बात करेंगे रीजनिंग के प्रैक्टिस सेट की, जिसके लिए हमने एक न्यू टॉपिक लिया है कोडिंग डिकोडिंग। सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे कि कोडिंग डिकोडिंग क्या होता है और किस तरह के क्वेश्चंस इसमें पूछे जाते हैं। उसके बाद हम प्रैक्टिस सेट करेंगे, ठीक है। वीडियो आपको पसंद आते है तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि एक वीडियो के अंदर हम उन सारे मेथड को डिस्कस करेंगे जिस भी मेथड से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये सारा प्रैक्टिस सेट आपको करने के बाद दोबारा से और प्रैक्टिस की ज़रूरत होगी। सिर्फ एक वीडियो के अंदर हम सारे तरह से क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेंगे, जिससे आपका एक चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कोडिंग डिकोडिंग में किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखिए, कोडिंग की बात करें तो किसी अर्थपूर्ण शब्द को एक विशेष नियम के अनुसार अर्थविहीन या फिर कोई अक्षर युग्म होगा, संख्या होगी, उसमें परिवर्तित करने की विधि को कोडिंग कहते हैं। यानी कि कोडिंग में क्या होता है कि वहां पे एक ऐसा पैटर्न फॉलो हो रहा होगा, आपको उसी पैटर्न के अकॉर्डिंग उसको सॉल्व करना है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि उनका कोई मीनिंग निकले, ठीक है। तो वो हमारा कहलाता है कोडिंग। अब देखते हैं डिकोडिंग। तो देखिए, अर्थविहीन शब्द समूह को एक विशेष नियम के अनुसार अर्थपूर्ण बनाया जाए, यानी कि डिकोडिंग में क्या होता है कि आपको जो एक रॉन्ग पैटर्न दिया होगा, आपको उसको पैटर्न को सही करके एक ऐसा वर्ड बनाना है जिससे एक मीनिंग निकल कर आए। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि ये देखिए W F I T V H S, अब ये तो कोई मीनिंग नहीं है, लेकिन अगर इसको हमने रिवर्स में बनाया तो देखिए इसका निकल कर आ गया दुर्गेश। दुर्गेश एक मीनिंग है, एक नाम है। तो ये किस मेथड से ये बनाया गया, यही हम सारी चीजें इसके अंदर पढ़ेंगे। तो आई होप यहाँ पर आपको कोडिंग डिकोडिंग समझ में आ गई होगी। इसमें ज़्यादा बात नहीं करते हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको पहले से लर्न होनी चाहिए। आपने अब तक की हमारे ये हमारा फोर्थ चैप्टर है आई थिंक, इससे पहले हमने तीन चैप्टर डिस्कस कर लिए हैं, तो उसमें भी मैंने आपको ये बताया था। ये हमारा फिफ्थ चैप्टर है, ठीक है, फोर्थ हमने कर लिए हैं। तो उसमें मैंने आपको बताया था कि आप जो हमारे ए बी सी डी है इनके नंबर्स आप याद कर लीजिए। ट्वेंटी सिक्स लेटर होते हैं, तो किस कौन सा लेटर हमारा किस नंबर पर आता है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। फॉर एग्जांपल मैंने बोला आपसे एट आर बताइए, तो आर का आपको पता होना चाहिए एटीन नंबर पे आता है। मैंने कहा वाई बताइए, तो आपको पता होना चाहिए वाई हमारा ट्वेंटी फाइव पर आता है। तो ये आप लर्न कर लीजिए, इससे आपको एग्जाम में बहुत जल्दी आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, आपको वहाँ पे टाइम ज़्यादा नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपको पहले से पता होने चाहिए।
देखिए जैसे कि यहाँ पर पूछा गया है, इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि अंग्रेजी वर्णमाला में आपके बाएँ से बाईसवां अक्षर कौन सा होगा। तो आप अपने बाएँ से लगाइए, बाएँ से आपका बाईसवां अक्षर कौन सा निकल कर आएगा। तो देखिए चूंकि इन ए जी ओ टी वाई से हम जानते हैं कि टी ट्वेंटी नंबर पे आता है और बाईसवें अक्षर पे हमारा क्या आएगा, वी आएगा। तो ये आपको क्या है पहले से पता होंगे तो आप इजीली कर पाएंगे। उसी तरह से देखिए ये एक तरह से एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। ये भी आपको पता होना चाहिए कि किसके विपरीत क्या आता है, क्योंकि एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है। अ, तो मैंने आपको थोड़ी सी ट्रिक भी बताई थी, जैसे कि A Z Azad, boy, cracks, dew, Jacqueline, full, GT road, high school, और I R से आप याद कर लीजिए इंटरमीडिएट, ठीक है, या फिर आप अपनी भी कोई ट्रिक लगा सकते हैं। कीप, लॉइन, और ये मून, और ये क्या है, किसी का भी नाम ले सकते हैं आप, या फिर इवन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इनको याद कर सकते हैं। तो ये पूछ लिया जाता है कि अच्छा ये बताइए कि सी का विपरीत क्या होगा। तो सी का विपरीत आप यहाँ से करेंगे तो सी कितने नंबर पे आता है, थर्ड नंबर पे, और अगर आप लास्ट से काउंटिंग करेंगे तो थर्ड नंबर पे क्या आता है, एक्स। तो सी का विपरीत होगा एक्स, यानी कि विपरीत का मतलब अपोजिट, ठीक है। तो बहुत ही कॉमन है और ऐसा नहीं है कि आपको ज़्यादा बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी होगी, बस आपको ये चीज़ें पहले से याद होंगी तो आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। और अगर आप वहाँ भी पूरी तरह से सॉल्व करेंगे तब भी आप ये कर सकते हैं, बस थोड़ा टाइम जाएगा। तो आप पहले से इन चीज़ों को याद करके रखिए, ठीक है। क्वेश्चन पे आते हैं। अब हम ये सारी चीज़ें हमने जान ली, प्रैक्टिस सेट करते हैं। देखिए यदि एक कोड में एडिशन को I D E T N O I लिखा जाता है तो उसी कोड में मेडिकल को कैसे लिखा जाएगा। बहुत सिंपल है। सबसे पहले इनका देखिए क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है, फिर मेडिकल पे भी वही पैटर्न आप फॉलो करेंगे। तो पहले इसको सॉल्व करके जल्दी से आंसर बता दीजिए, जल्दी बताइए इसका आंसर कमेंट में, देखते हैं किसका कमेंट सबसे पहले आता है। देखिए आप भी करिए, मैं भी करती हूँ। हम यहाँ लिख लेते हैं एडिशन, ठीक है। अब ये है I D E T N O I. तो देखिए जो थर्ड नंबर पे है वो फर्स्ट पर आया, बीच में वही वर्ड रहा और ई इधर चला गया, टी का टी रहा और एन हमारा फिर इधर आ गया, यानी कि साइड वाले वर्ड हमारे बीच का वही रहेगा और बाकी के जो तीन पहले के तीन बाद के होंगे वो आपस में क्रॉस होंगे और बीच का वही रहेगा। यानी कि सेकंड लेटर हमारा सेकंड, फिर फोर्थ एंड फिर सिक्स नंबर हमारा वही रहेगा जैसे पहले था। तो मेडिकल देख लेते हैं, M E D I C A L.
तो देखिए यहाँ पे बीच में क्या है हमारा आई आई उसी तरह रहेगा। यहाँ पर डी आ जाएगा, सेकंड नंबर भी वही रहेगा, एम आ जाएगा, ए वही रहेगा, एल आ जाएगा, सी आ जाएगा। तो ये होगा डी ई एम आई। तो देखिए D E M I L A C ये कहाँ पर है? तो ये है हमारा ऑप्शन ए में। देख लीजिए, ये रहा option A D E M I L A C. ठीक है, सबका ए ई था, ये हमारा राइट आंसर है। अब सेकंड देखिए, अर्थ को इस तरह के रूप में कोडिंग किया गया है तो उसी कोड में हार्ट को कैसे लिखेंगे, जल्दी बताइए। क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, हार्ट को लेके कुछ और मत सोचने लगना, ठीक है। देखिए अर्थ ये हो गया हमारा Q A sorry P Q P M Z S. देखिए कौन सा पैटर्न हो रहा है, ई से क्यू आया है किस तरह से, देखिए कितने नंबर पे आता है ई से Q, E F G H I J K L M N O sorry sorry E F G H I J K L M N O P Q. कितने नंबर पर आ रहा है ये हमारे इलेवन नंबर पर। देखिए अर्थ को देखते हैं, E A R T H, ये है हमारा Q P M Z S. तो देखिए ई से क्यू कैसे आया, E F G H I J K L M N O P Q कितने नंबर पर आया, ट्वेल्व नंबर पर। तो देखते हैं क्या बाकी भी ट्वेल्व नंबर पर आ रहा है। ए से पी देखते हैं, B C D E F G H I J K L M N O P, ये नहीं आएगा, ये वाला मेथड हमारा फॉलो नहीं होगा। दूसरा मेथड देखते हैं। देखिए इसमें ना ये मेथड नहीं होगा, अब हमें इसमें दूसरी ट्रिक देखनी होगी। ये पहले ये देखिए, ये जो इसके वर्ड हैं क्या ये इसमें मैच कर रहे हैं सारे? यस, देखिए एच भी है, टी भी है, आर भी है, ए भी है, ई भी है। तो ऐसे देखिए ये है हमारा ई ए आर टी एच, और ई के लिए यहाँ पे क्या दिया है, क्यू, ए के लिए पी दिया है, आर के लिए एम, टी के लिए जेड, एच के लिए एस। तो यहाँ पे एच पहले है तो एस आ गया हमारा।
ई ई के लिए क्या दिया था? क्यू, तो क्यू आ गया। फिर है हमारा आर, आर के लिए एम दिया था, सॉरी यहाँ पर ए दे रखा है तो ए के लिए पी आ गया। फिर यहाँ पर हमारा क्या दे रखा है? आर, आर के लिए क्या है? एम, और फिर है टी, तो टी के लिए यहाँ पर क्या है? जेड, तो ये होना चाहिए S Q P M Z. ये देखिए कहाँ पर है S Q P M Z, ये है हमारे ऑप्शन नंबर बी में, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा। क्योंकि इसमें देखिए सबसे पहले आप अगर शॉर्ट में बात करें तो ये देख लिया करिए जो भी हमें पहले से स्पेलिंग दी हुई है और जिसका हमें निकालना है, क्या उनके और जो दी हुई है उसका आपस में पूरी मैचिंग हो रही है। जैसे कि यहाँ पर हार्ट और अर्थ सारे यहाँ पर हमारे जो अल्फाबेट है वो मैच कर रहे हैं, ठीक है। तो ये वही वाला कोड हम फॉलो करेंगे, बस हमें उनकी प्लेस बदलनी है जिस प्लेस पर वो दिए हैं, ठीक है। अब है थर्ड क्वेश्चन, यदि किसी सांकेतिक भाषा में गोल्ड को I Q N F लिखा जाता है तो उस भाषा में विंड को किस प्रकार लिखेंगे, बताइए क्या होगा इसका आंसर। आप भी सॉल्व करिए, देखते हैं किसका आंसर निकल कर आता है पहले। मैं भी करती हूँ। देखिए यहाँ पर प्लस टू का फॉलो हो रहा है, O P Q plus two है, एल से एन प्लस टू है, डी से एफ प्लस टू है, प्लस टू का यहाँ पे पैटर्न फॉलो कर रहे हैं। तो विंड पर भी हम वही करते हैं, W X Y J K O P F Y K P F, option A यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। सबका सेकंड ऑप्शन था ना, वो सॉरी फर्स्ट ऑप्शन आया है सबका आंसर, तो सबका सही है। नेक्स्ट देखिए, आप लोग भी कमेंट किया करिए, नेक्सलाइट को किसी कूट भाषा में इस तरह से लिखा जाता है तो उसी भाषा में इंटीग्रेट को किस प्रकार लिखा जाएगा। अब देखिए यहाँ पर इंटीग्रेट दे रखा है, ये आपस में मैच नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पर और कौन सा पैटर्न फॉलो कर रहे हैं ये। देखिए पहले थोड़ा सा देख लेते हैं। नेक्सलाइट है, N A X A L I T E, Naxalite, और ये है L Y V Y J G R C.
तो देखिए ये माइनस में चल रहा है, माइनस टू, ठीक है, एल एम एन, ठीक है, Y Z A minus two, U V, sorry ये वी था, V W X minus two है, वाई ये भी माइनस टू है, ये सब माइनस टू के चल रहे हैं, ठीक है। अब इंटीग्रेट का निकाल लेते हैं। इंटीग्रेट में देखते हैं माइनस टू से क्या पैटर्न आएगा, ठीक है। देखिए जी आएगा माइनस टू, अगर हम आई से जाते हैं जी पर माइनस टू में तो जी आएगा, फिर आएगा हमारा एल, टी से हमारा क्या निकल कर आएगा, आर सी डी ई, तो सी आ गया। फिर है हमारा जी है यहाँ पर, तो जी से पहले क्या आता है, ई एफ जी, तो यहाँ पर आ गया ई और R P Q R, P आ गया, ए वाई आ गया, टी आर आ गया again, E C D E, C आ गया। तो देखिए G L R C E P Y R C, option B यहाँ पे हमारा राइट आंसर है, ठीक है, सबका सही है, ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। अब ये देखिए, देखिए ये इस क्वेश्चन को मैं दो तरह से आपको करना बताऊंगी और सबसे कम समय में जो लगेगा, अगर आपको पैटर्न ठीक लगता है तो आप वही करिए। देखिए यहाँ पर ये दिखा बताया गया है, यदि सफेद को लाल, लाल को पीला, पीले को हरा और हरे को नीला कहा जाए तो हल्दी का रंग कैसा होगा। देखिए इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, मैं जब इस तरह के एग्जाम देती थी तो मैं किस तरह से सॉल्व करती थी, मैं कभी इस तरह के क्वेश्चंस को पूरा नहीं पढ़ती थी क्योंकि मुझे तो बहुत कंफ्यूजन होता था। तो मैं सबसे पहले ये देखती थी कि पूछा क्या है, इसमें हल्दी का रंग पूछा है और आप सबको पता है हल्दी का रंग कैसा होता है, पीला होता है। अब ये देख लीजिए पीले का यहाँ पे क्या दे रखा है, पीले को हरा बता रखे हैं ये, ठीक है, तो हरा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत सिंपल है, पूरा क्वेश्चन क्यों पढ़े हम जब हमें ऐसे इस तरह से हम करके सही आंसर कर सकते हैं। आप सबसे पहले बस ये देखिए क्या पूछा है, उसका रंग आपको पता है, फिर आप वो देख लीजिए कि उस रंग को और किस रंग से डिनोट किया गया है, तो वो हरे से यहाँ पे डिनोट कर रहे हैं तो यहाँ पे हरा हमारा राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी राइट है। अब देखिए यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन, यदि चम्मच को प्लेट कहा जाए, सेम वही है बट मैं आपके लिए पढ़ देती हूँ। प्लेट को चाकू कहा जाए, चाकू को ग्लास कहा जाए, ग्लास को तश्तरी कहा जाए तथा तश्तरी को चम्मच कहा जाए तो फल किससे काटा जाएगा। अब देखिए हम सबको पता है फल चाकू से काटा जाएगा, ठीक है। तो अब ये देख लीजिए चाकू को क्या कहा गया है, तो देखिए यहाँ पे साफ लिखा है चाकू को ग्लास कहा जाए, सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। सिंपल था बहुत।
अब यहाँ पर मैं पूरा नहीं पढ़ूँगी, मैं आपको सिर्फ़ इतना बता दूँगी मछली कहाँ रहती है। पानी में, अब पानी देख लीजिए यहाँ पर क्या है। मछली को जल जल को साबुन तो यहाँ पे साबुन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सही है यहाँ पर। अब ये देखिए, यदि मास्टर का कूट ये है तो क्रेडल का कूट क्या होगा? अब देखिए यहाँ पे साफ़ दिख रहा है, एम के बाद एन आता है, M N O plus two करके, ए से C plus two, S T U V plus three हो जाएगा ये। ठीक है, एक minute, M N O plus two है, A B C plus two है, S T U V plus three, T U V W plus three, E F G H I plus four, R S T U V plus four, यानी कि ये दो प्लस टू हैं, ये दो प्लस थ्री हैं, ये दो प्लस फोर हैं, plus two plus three plus four, ये चल रहे पैटर्न। तो सेम इसी का देखिए, सी डी ई, ई आ गया, आर एस टी, टी आ गया, A B C plus three होना चाहिए। एक मिनट देखते हैं कोई और पैटर्न फॉलो हो रहा है क्या। सही है, ए बी सी डी, मैं खुद भूल गई, प्लस थ्री आएगा थर्ड पर, और यहाँ पर डी है, डी ई एफ़ जी, फिर आएगा एल, एल प्लस फोर करना है, L M N O P, P आ गया, और फिर है E F G H I, तो आई आ गया, तो ये होगा E T D G P I, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। ठीक है, अब आते हैं नाइन्थ क्वेश्चन पे। अच्छे लग रहे हैं ना क्वेश्चंस, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? और अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होता है तो इसी बात पर एक लाइक कर दीजिए। ठीक है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में कैरियर को three one eight zero zero eight से तथा मंकी को इतने से प्रदर्शित किया जाए तो मॉकरी को किससे प्रदर्शित करेंगे? अब देखिए यहाँ पर ये जो क्वेश्चन हमें दे रखा है इसमें कोई पैटर्न इस तरह से फॉलो नहीं हो रहा। जैसे देखिए आप यहाँ देखिए सी तीन नंबर पर आता है माना हमने, तो एक ये पैटर्न भी फॉलो हो सकता है, देखते हैं आगे तक होता है कि नहीं।
ए आता है वन नंबर पे, आर आता है एट पर, नहीं आर एट पर आ ही नहीं सकता, ई ज़ीरो पे नहीं आ सकता, ई भी ज़ीरो पे नहीं आ सकता, यानी कि यहाँ पे नंबर इनके खुद के नंबर नहीं है, इनको अलॉट किया गया है। जैसे कि एम है फाइव, तो देखिए यहाँ पे मौकरी पूछा गया है, तो मौकरी इस एम को कौन सा नंबर दिया गया है, फाइव, तो हम फाइव ले लेते हैं, ठीक है। फिर है ओ, ओ देखिए यहाँ पर सेकंड नंबर है, ओ को कौन सा नंबर अलॉट हुआ है, टू, तो हमने ले लिया टू। अब देखिए सी, सी को यहाँ पे थ्री नंबर अलॉट किया है, हमने लिख दिया यहाँ पे थ्री, ठीक है। तो ये, ये ऑप्शन हमारा कट गया, ये ऑप्शन कट गया। अब बी और डी में से हमें देखना है। अब है के, के पर यहाँ पे कौन सा नंबर अलॉट किया गया है, तो ये अलॉट किया गया है यहाँ पर के पर आ, फोर, ये आ गया हमारा फोर, तो ये भी कट गया। आगे और चेक कर लेते हैं, ई, ई को जीरो अलॉट किया गया है, फिर आ गया आर, आर को एट अलॉट किया गया है, और फिर आ गया वाई, वाई को नाइन अलॉट किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। सिंपल था ना ये वाला क्वेश्चन भी। अब देखिए अगेन आ गया, रेलगाड़ी के रुकने के रुकने का संकेत किससे दिया जाता है। अब आपको पता है रेलगाड़ी को रुकने के लिए आपको किसका संदेश देना पड़ता है, लाल रंग से दिया जाता है। आप देख लीजिए लाल रंग यहाँ पर किससे डिनोट किया गया है, लाल को सफेद कहा जाए तो इसका आंसर हो जाएगा डी। सिंपल था। इस तरह के क्वेश्चंस बहुत जल्दी हो जाते हैं, कोई जरूरत नहीं है उसको पूरा पढ़ने की। यदि किसी कोड भाषा में मैन को एस ए एन एम लिखा जाए और वर्ल्ड को S O R D W लिखा जाए, यानी कि कोई भी यहाँ पर एक तरह से ये पैटर्न फॉलो हो रहा है, ये तीन है तो ये चार है, ये चार है तो इसको पाँच नंबर से डिनोट किया गया है, ये चार है तो अगेन हमें पाँच लेना है। अब देख लेते हैं पैटर्न क्या है। देखिए इस क्वेश्चन को एम ए एन और ये है एस ए एन एम, यानी कि जो फर्स्ट वर्ड है उसको लास्ट में रखा गया है और लास्ट के जो है वो पहले रखे गए हैं और एस यहाँ पर अलग से इंक्लूड कर दिया गया है। वर्ड पे देखते हैं क्या यही पैटर्न फॉलो हो रहा है। लास्ट का है, पहले जो है वो लास्ट में रखा है, लास्ट के सारे पहले रख दिए और एस पहले से इंक्लूड कर दिया, यही है। हाँ, तो अब सेल देख लेते हैं। सेल में भी क्या करना है, जो पहला है वो लास्ट में रखना है, ए एल ई वाले पहले रखने हैं और एस आगे इंक्लूड करना है, तो सेल्स हो जाएगा। यस, सेल्स है दिया हुआ है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। होप ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको सॉल्व करिए अगर आपको डाउट है, और अगर फिर भी नहीं समझ में आएगा तो आप बताइएगा, स्क्रीनशॉट लेके रखिए, ठीक है, क्योंकि हर क्वेश्चन में स्टूडेंट्स को कभी किसी में प्रॉब्लम हो रही है, कभी किसी में। तो ऐसे अगर मैं आपको वही पुराने क्वेश्चंस बार बार कराऊँगी तो देखिए फिर हम आगे और भी चीज़ें नहीं सीख पाएँगे। मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा चैप्टर्स इंक्लूड करा के और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट करा दूँ, और अगर मैं वही प्रीवियस पेपर ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस सॉल्व कराऊँगी तो फिर हम आगे नहीं बढ़ पाएँगे, ठीक है। आप खुद से सॉल्व करिए एक बार दोबारा से, और तब भी नहीं आता है तब मैं आपको समझाऊँगी, ठीक है। तो प्लीज़ इतना करिए, क्योंकि अभी हमें अपना सिलेबस भी कंप्लीट कराना है मई से पहले, प्रैक्टिस सेट भी कराने हैं और फिर इन्हीं सारे प्रैक्टिस सेट को दोबारा से सॉल्व कराना है, ठीक है। क्योंकि नए नए प्रैक्टिस सेट करने से कोई फायदा नहीं है, आप जो प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं उनको ही हम रिवीजन करेंगे, वो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अब तक हम वही क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं या फिर पास्ट ईयर में वो क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। तो उन्हीं को हम बार बार रिवीजन करेंगे, हम फिर ज़्यादा नए क्वेश्चंस नहीं करेंगे, क्योंकि आपने सुना भी होगा ज़्यादा क्वेश्चंस करते हैं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो हम ज़्यादा नहीं करेंगे, हमारा मैटर कम होना चाहिए लेकिन हमारा रिवीजन ज़्यादा होना चाहिए। जितना कम मैटर होगा रिवीजन उतना ज़्यादा होगा और उतनी ही अच्छे से हमारी तैयारी हो पाएगी, ठीक है। फिर है हमारा, यदि किसी सांकेतिक भाषा में बॉम्बे को इस वे में लिखा जाता है, उसी भाषा में तमिलनाडु को किस वे में लिखा जाएगा? तो देखते हैं। देखिए यहाँ पर बॉम्बे को इस भाषा में क्यों लिखा गया है, ये हमारा यहाँ पे थर्ड ये लिया है and six number, third number six number को यहाँ पे उस वे में लिखा गया है। तो देखिए यहाँ पे थर्ड नंबर क्या है, एम, और सिक्स नंबर पे क्या आ रहा है, एन, तो एम एन एम एन हो जाएगा। और या फिर ये भी देख लीजिए, यहाँ पर हर तीसरा नंबर लिया गया है, ये पहला तीसरा नंबर, क्योंकि ये तो स्पेलिंग बड़ी है तो यहाँ पर तो हम थर्ड और सिक्स का पैटर्न लेके चल सकते हैं, लेकिन यहाँ तो ये स्पेलिंग बड़ी है। तो देखिए हर तीसरा, ये one two three, one two three, और फिर अगर ये और बड़ी होती तो वो वन टू थ्री हो जाता। तो ऐसे हम यहाँ देखते हैं one two three, one two three, one two three, तो हमारा जो पैटर्न बनेगा वो बनेगा M N U, M N U, M N U. यहाँ पर दिख रहा है ना आपको, ऑप्शन ए राइट आंसर है। सही है, सबको समझ में आ गया। अब देखिए, यदि एक्ने को three nine seven twenty nine eleven के रूप में कूट किया जाता है तो बॉयल को किस भाषा में कूट किया जाएगा? तो देखिए यहाँ पर ए हमारा कितने नंबर पर आता है?
एक्ने। ए आता है वन पर, सी आता है थ्री पर, एन आता है हमारा फोर्टीन पर और ई आता है हमारा फाइव पर। लेकिन यहाँ तो three seven twenty nine eleven दिया गया है, तो देखते हैं यहाँ पर इन्होंने कौन सा पैटर्न फॉलो किया है। देखिए वन में अगर मैं टू प्लस टू मल्टीप्लाई करूँ, वन प्लस करूँ तो ये वन है, इसमें मैंने मल्टीप्लाई किया टू का प्लस वन, ये वाला पैटर्न देखते हैं। तो वन में टू का मल्टीप्लाई किया, टू आया, प्लस वन किया तो ये थ्री आ गया। फिर थ्री में टू का मल्टीप्लाई किया सिक्स और वन किया सेवन आ गया। फोर्टीन में टू का मल्टीप्लाई किया कितना हो गया ट्वेंटी एट, वन प्लस किया ट्वेंटी नाइन हो गया। और फाइव में टू का मल्टीप्लाई किया टेन हुआ, टेन में वन प्लस किया तो इलेवन हो गया। सही है। अब उसी तरह से बॉयल देख लेते हैं, बी ओ I L. पहले बॉयल देखते हैं, सेकंड नंबर पे आता है, वो हमारा कितने नंबर पर आता है, देखिए A B C D E F G H I J K L M N O कितने पर आया, फिफ्टीन पर। उसके बाद हमारा वन हमारा कितने, sorry I, A B C D E F G H I, ये हमारा कितने पर आया, नाइन पर। I J K L M I J K L, तो ये हमारा कितने पर आ गया, ट्वेल्व, थर्टीन होगा ये, ठीक है। आ, एक बार फिर से कर लेते हैं, A B C D E F G H I J K L, ठीक है, बारह हो गया, ठीक है। तो ये सही था, two fifteen nine and twelve. अब पहले इनका टू से मल्टीप्लाई करेंगे और वन ऐड करेंगे, ठीक है, इंटू टू प्लस वन। अब टू का टू में मल्टीप्लाई किया फोर, वन किया फाइव, टू का यहाँ पर फिफ्टीन में मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी, थर्टी में वन ऐड करेंगे थर्टी वन, टू का मल्टीप्लाई करेंगे नाइन में एटीन, एटीन में वन ऐड करेंगे नाइनटीन, टू का मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व में ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर में वन ऐड करेंगे तो कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। तो ये हमारा सीरीज होगी five, thirty one, nineteen and twenty five. Option B पे यहाँ हमें मैच कर रहा है, ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है ये भी, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि अगर आप कभी फ्री होते हैं या रात को सोते समय जब भी आपका मन करता है तो आप इनको दोबारा सॉल्व कर लीजिए, या फिर मैं टेलीग्राम ग्रुप पर पूरा पीडीएफ दे दूँगी, तो आप आराम से फ्री, जब भी फ्री हो उनको फिर से खुद से सॉल्व करिए। नहीं समझ में आता है तो वीडियो तो यहाँ पर है, कभी भी आप उसको देख सकते हैं, ठीक है, तो वहां पे दोबारा से आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं, किसी कूट भाषा में रतलाम का कूट टू है तो पद्मिनी का कूट उसी भाषा में क्या होगा। आप देखते हैं रतलाम और पद्मिनी, आप देखिए आपको क्या लगता है कौन सा पैटर्न यहाँ पे फॉलो हो रहा है।
देखिए टू है तो कहीं ना कहीं यहाँ पे माइनस या प्लस करके कुछ ना कुछ ऐसा पैटर्न फॉलो किया होगा। करिए, करें हम। देखिए हम करते हैं, आपको टाइम लगेगा। रतलाम, पहले ये बताइए आर कितने नंबर पर आता है? आर आएगा एटीन पर, ए कितने पर आता है? वन पर, टी पर कितना आएगा? ट्वेंटी, एल पर कितना आएगा? ट्वेल्व, सॉरी ए लिखना भूल गई मैं, ए आएगा वन पर और एम हमारा कितने पर आता है? थर्टीन पर। अब देखिए क्या सीरीज निकली हमारी, एटीन, ट्वेल्व, फिर हमारा कितना था, सॉरी वन था ये, ट्वेल्व नहीं था, वन, फिर आया ट्वेंटी, फिर आया हमारा अगेन ट्वेल्व, फिर आया अगेन वन और फिर आया अगेन थर्टीन। इन सबको आप ऐड कर लीजिए, कितना निकल कर आएगा आंसर ऐड करने पर? Sixty five. अब इन सिक्सटी फाइव को भी आपस में ऐड करिए, ठीक है, इनका आंसर सिक्सटी फाइव निकला। सिक्स और फाइव को ऐड करेंगे कितना आएगा? इलेवन। अब इलेवन को भी आपस में ऐड करिए, इस इलेवन को वन वन मानिए। अब वन और वन को ऐड करेंगे तो कितना आएगा? टू। ये रहा टू आंसर, सही है। इस तरह के एग्जाम में बहुत कम आते हैं, लेकिन फिर भी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं। जरूरी नहीं है इस तरह का आए, क्योंकि बहुत ही बेसिक से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएँगे अगर आप प्रीवियस पेपर उठा के देखें तो। तो बस एक बार हम समझ लेते हैं, बाय चांस आ जाए, ठीक है। अब पद्मिनी करते हैं। पद्मिनी, पद्मिनी देखिए मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ, ठीक है। पद्मिनी को आप इसी तरह से करेंगे तो आपका जो आंसर निकल कर आएगा वो होगा आपका सिक्सटी सिक्स, ठीक है। अब इन सिक्सटी सिक्स को भी आप प्लस करिए, छह और छह कितने होते हैं? बारह। अब बारह को भी आप प्लस करिए आपस में, यानी कि एक को दो में प्लस करिए तो कितना निकल कर आएगा? थ्री। आंसर आपका लास्ट जो निकल कर आएगा वो होगा थ्री। तो ऑप्शन भी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अभी बहुत सारे क्वेश्चंस रह गए हैं और ऑलरेडी आधे घंटे से ज्यादा की क्लास हो चुकी है, इसलिए मैंने आपको ये शॉर्ट में करवाया है। आप प्लीज एक बार खुद से करके देखिएगा। यदि क्रिकेट शब्द के लिए कूट ये है तो इनफ, इनफ नहीं, इलुक के लिए कूट शब्द क्या होगा? तो देखिए क्रिकेट के लिए यहाँ पर दे रखा है सी डी ई एफ, यानी कि प्लस थ्री है यहाँ पर। R S T U I J K L C, यानी कि सब में प्लस थ्री प्लस थ्री है, टी यू वी डब्ल्यू, ठीक है। तो ई देखते हैं, E F G H H, एक मिनट, ये वाला पैटर्न तो नहीं होगा यहाँ पे फॉलो।
अच्छा यहाँ पर ये कहा गया है, इसका कूट ये है तो इस, ये रिवर्स इन्होंने दिया है, क्योंकि देखिए अगर हम ये देखते हैं तो यहाँ पर ऑप्शंस नहीं आएँगे, इन्होंने गलत दे दिया है। ये शब्द के लिए कूट ये है तो इसके लिए कूट होगा, कूट नहीं, इसके लिए ये खुद एक कूट है और इसका हमें क्वेश्चन निकालना है, ठीक है। तो देखिए ई से माइनस थ्री चलिए आप, तो क्या निकल कर आएगा, बी सी डी ई, यानी कि बी। देखिए ये मैं आपको फिर से बता देती हूँ, कंफ्यूज मत होइए। ये क्वेश्चन है, इसका आंसर ये था, लेकिन यहाँ पर क्या दिया गया है, आंसर दिया गया है, हमें क्वेश्चन निकालना है। तो यहाँ पे तो ये हमने प्लस थ्री किया है, प्लस थ्री का पैटर्न हो रहा है, लेकिन यहाँ पर हमें माइनस थ्री करना पड़ेगा क्योंकि हमें यहाँ पर इसका क्वेश्चन निकालना है। कूट तो यहाँ पे ऑलरेडी गिवन है, ठीक है। तो ई से पहले प्लस थ्री में आएगा बी, फिर आर एस टी यू, यानी कि प्लस थ्री क्या है हमारा आर, वो सॉरी माइनस में एल से माइनस करेंगे पहले तो क्या आएगा आई जे के एल, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा आई, फिर आएगा जी से डी ई एफ जी, यानी कि डी, फिर आएगा एच से A B C D E F G H, यानी कि यहाँ पर आएगा ई। तो ब्राइड होना चाहिए इसका क्वेश्चन, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट है। अब आप इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हैं, ये हमारा ब्राइट है, ब्राइट से प्लस थ्री करिए, बी सी डी ई, तो ये आ गया E, R S T U, U आ गया, I J K L, D E F G, E F G H, ठीक है, यही था हमारा question, E U L G H, E U L G H, ठीक है, सही है। तो आप ऑप्शन से भी देख लिया करिए कि ऑप्शंस अगर वो नहीं है तो ऐसा तो नहीं है क्वेश्चन में आंसर ही दिया हो, हमें खुद उसका क्वेश्चन निकालना हो, कूट हमें खुद दिया हो, ठीक है। तो इस तरह से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में, कभी आप छोड़ आए। हाँ, अगर इस तरह का आपको कोई क्वेश्चन ऐसा लगता है, डाउट है कि हमसे नहीं निकल रहा है, कौन सा पैटर्न हो रहा है, तो प्लीज उस क्वेश्चन को आप स्किप कर दीजिए, लास्ट में करिए, क्योंकि लास्ट में हमेशा ऐसा होता है, मेरे साथ तो हमेशा ऐसा होता था कि जब भी मैं एग्जाम देने जाती थी तो जो भी क्वेश्चंस मेरे को ऐसा लगता था कि हाँ टाइम है इसमें, जैसे मैंने अपने नेट का एग्जाम दिया है, सी टेट का और भी एग्जाम दिए थे, तो उसमें मेरे को हमेशा ही ऐसा लगता था कि ये मैं नहीं कर पाऊँगी या फिर इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा, तो मैं उस क्वेश्चन को छोड़ देती थी, फिर मैं आगे के क्वेश्चन करती थी। तो इससे क्या होता था, लास्ट में हमेशा मेरा आधा घंटा एक घंटा बचता था, तो वो मेरे लिए बहुत सही रहता था, क्योंकि आपके पास टाइम बचता है तो उस आधे एक घंटे में आप देख सकते हैं कि अब आपका कौन सा क्वेश्चन आपका रह गया है।
उसमें आप वो कर सकते हैं, लेकिन आप शुरू से ही अगर ज़्यादा टाइम लेके चलेंगे तो लास्ट में आपको हमेशा ऐसा होगा कि आपका पेपर रह जाएगा या फिर आप फिर जल्द जल्द में लास्ट के क्वेश्चंस करेंगे। तो पहले उन क्वेश्चंस को करिए जिन पर आपको हंड्रेड परसेंट पता है कि इसका आंसर यही होगा, या फिर आप बिल्कुल श्योर हैं कि आप जो भी इसका आंसर निकाल रहे हैं वो बिल्कुल सही ही निकल रहा है। नहीं तो आप छोड़ दीजिए उसको, क्योंकि ऐसा ना हो आपने पूरी मेहनत करी, उसको सॉल्व किया, फिर भी आंसर नहीं निकल रहा और आपका टाइम भी गया, आपका आंसर भी नहीं निकला। ठीक है, स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। अब देखिए इसमें दूध का रंग क्या है। अब आप सबको पता है दूध का रंग कैसा होता है, सफेद होता है, लेकिन यहाँ पर सफेद का कुछ नहीं दिया है। ठीक है, तो यानी कि दूध का रंग सफेद भी हो सकता है, उजला, उजला माने भी सफेद ही होता है, जिसको हम व्हाइट कलर बोलते हैं। ठीक है, तो उजला को यहाँ पे क्या कहा गया है, आकाश। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आकाश। काफी स्टूडेंट को नहीं पता होगा, उजला माने भी वही होता है जो दूध का कलर होता है सफेद। ठीक है, तो उजला माने भी वही है। नेक्स्ट है, किसी कूट भाषा में इंस्टीट्यूशन को इस तरह से लिखा गया है, उसी कूट भाषा में परफेक्शन को कैसे लिखा जाएगा। तो देखिए इंस्टीट्यूशन कैसे लिखा गया है, देखिए आप क्वेश्चन में देख लीजिए, इसका जो आई है वो लास्ट में रखा गया है, इसका जो एन है स्टार्टिंग में रखा गया है, और लास्ट का ओ सेकंड नंबर पर, यानी कि इनको आप हाफ हाफ कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह है तो यहाँ पे क्या, एक दो तीन चार पाँच, टी यहाँ पे कॉमन रखिए आप। ठीक है, ये वाले सारे वर्ड आपको पहले करने हैं, ये वाले टी से पहले वाले बाद में करने हैं, लेकिन इनका प्लेस चेंज हो जाएगा, लास्ट वाला फर्स्ट में, फिर लास्ट सेकंड, फर्स्ट सेकंड में, लास्ट थर्ड फर्स्ट थर्ड में, ऐसे करने हैं। तो देखिए ऐसी परफेक्शन को देख लीजिए, एन फिर आएगा ओ, फिर आएगा आई, फिर आएगा टी। तो ये देख लीजिए ये पैटर्न कहाँ है, ये पैटर्न इसमें नहीं है, ये कट गया। अब वहीं लास्ट से देखिए पी ई आर एफ, अब देखिए पी ई आर एफ कहाँ पर है, इसमें नहीं है, ये कट गया, इसमें नहीं है, ये कट गया। ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। सबका आंसर सही है, ऑप्शन डी है सबका आंसर, यस। अब 18 पर आइए, किसी कूट भाषा में फ्रेंड को H U M J T K कहा गया है। अब देखिए ये कैसे आया है, ये देख लेते हैं।
एफ़ जी एच यानी कि plus two, R S T U यानी कि plus three, plus two, plus three, I J K L M यानी कि plus four, E F G H I J plus five, N O E F G H I J हो गया। अब N M N O P Q R S T कितना हो गया, प्लस सिक्स हो गया। तो इस तरह से हमें पैटर्न ये फॉलो करना है। तो आप कैंडल का देख लीजिए, कैंडल सी डी ई, तो ई आ गया, ये कट गया हमारा, ये कट गया हमारा, ठीक है। अब ए है, A B C D, D आ गया, ये भी कट गया, ऑप्शन ए राइट है, ठीक है। या फिर आप आगे भी इसको क्वेश्चन सॉल्व करके देख सकते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हमारे बहुत सारे क्वेश्चंस रह गए हैं, अगर आप कहें तो हम कल करें क्योंकि बहुत क्वेश्चंस हैं और अब टाइम बहुत हो चुका है। अभी इससे पहले भी हमने एक क्लास ली थी तो इतना ही करते हैं, ठीक है। और कुछ और क्वेश्चंस रह गए हैं टेन लगभग, वो हम कल कर लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अभी मेरे गला भी इतना ठीक नहीं है, कफ भी बहुत ज़्यादा है, तो अभी मुझे बोलने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं इससे ज़्यादा क्लास नहीं ले सकती, लगातार दो क्लासेस हो जाती हैं मेरी, तो I am really sorry. इसके जो रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं हम कल कर लेंगे, लेकिन अगर आपको लगता है कि ये पैटर्न आपको समझ में आ गया है तो हम आगे फिर कभी कर लेंगे। वैसे हम कल एक नया टॉपिक लेकर आएँगे, अभी हम सारे टॉपिक करते हैं, इसके जो रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं हम फिर कभी, जैसे कि मुझे कभी भी लगेगा कि अब सारे टॉपिक हो चुके हैं, कुछ हम प्रैक्टिस ऐड करते हैं, तो वहाँ पर हम और टॉपिक के साथ सारे क्वेश्चंस कंबाइन करके आपको करा देंगे, ठीक है। तो यहीं तक इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स से शेयर कीजिए, किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।